किमें दूधल ये हां इस निए किखे अ ध다 कि मैं आपको ये सक्रीन रिकॉर्ड इसलीब जैसरी विंडो है अगर अगर आप यहां पर आपकी पूरी टेटिए यहां पर से बाहर आप फिरें धूर पर से ऊसमें महने मर का टेचल डिख आप अखिता है 1st May to 31st May, मतलब इस महने से start का जो detail है, यहां से आपको दिखेगा, So, 1 मही से लेकर 31 मही तक आपको पूरी यहाँ पर आपकी details मिलेगी, अगर मैं सबसे पहले हिहाँ पर click room profile rating में, So, आप देख रहे हैं, आपकी profile rating यहाँ पर 4.55 दिखा रही है, अगर आप लोग आपर तर्गेट की स्क्रीन में देखेंगे तो आपको अपनी अपनी profile rating ने क्लिक करेंगे इनल आप पूरा detail दिखाए जाएगा कि आपने पिछले 10 जॉब्स में और 10 अपने पिछले 10 कस्तमर के जॉब्स जो किहें कस्टमर यहां पर फीडबेक भी दे सकता है वो आपको फीडबेक यहां पर दिखाई देगा भी जैसे यहां पर देख रहे हैं यहां पर एक नेगेटिव फीडबेक है दो इशूस मतलब दो कस्टमर ने नेगेटिव फीडबेक दिया है ठीक है behavior attitude के लिए के फिर अगर आपक कैसे बने वो सीखें तो आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके ट्रेनिंग के वीडियोज यहां पर देखेंगे यहां पर ट्रेनिंग के सारे वीडियोज आपको देखते हैं जो भी apps related अगर कोई issues होता है या फिर कोई नय वीडियो लाँच लोता है तो सब सारे के सारे व आपको दिखते हैं vaccination कैसे बुग करना है वो सब जो भी नहीं नहीं वीडियोज गोविडियोज यहाँ पर आयो है वो सब आपको पर दिख रहे हैं and pending pending मतलब जो वीडियोज आपने देखे नहीं है जो की आपको देखना है यहाँ पर दिखा रहा है understand more about leads and service delivery सिमें बताया गया है कि lead और service delivery के बारे में आपको समझाय गया है ठीक है? कलेंडर कैसे बुक करना है? ठीक है? service delivery कैसे करनी है? vaccination slot कैसे बुक करना है? यह सब सारे वीडियो से आपको यहाँ पे दिखाय जाएंगे फिर दूसरा आता पर delivered jobs पर तो जड़ डिलीवर जॉब्स में आप क्लिक करेंगे तो यहां पर आपका टार्गेट रहता है वह दिखाएगा वैंद आपने वह टार्गेट कम्प्लीट किया है कि नहीं किया है ठीक है आप देख रहे हैं यहां पर दिखा रहा है कॉंग्रेट्ट्स कॉंग्रेट्स पर ठीक है एक टॉप पार्टनर कैसे बनना है सो यह वीडियो बहुत इंपॉर्टन्ट है यह वीडियो जरूर देखे हैं फिर आपका तीसरा जॉप्शन है रिस्पॉंस रेट रिस्पॉंस रेट मतलब आपके पास जितनी जॉब्स आती है उन जॉब्स में से आप कितना पर एक्स्क्लिजव जॉब्स रिस्पॉंस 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 आपको हाँ पर उस महने की दिखाई जाएगी सिर्फ देखिए यहाँ पर देख रहे हैं आप exclusive lead यहाँ पर miss हुई है यहाँ पर exclusive lead हमने respond की है ऑके, सो यह सब आपको यहाँ पर देख सकते हैं फिर आता है आपका SOP fail जो कि बहुत important है ठीक है ये SOP fail बहुत important है इसमें आप देख रहे हैं आपका max to max SOP fail 5% होना चाहिए इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए बड़ यहाँ पे आप देख रहे हैं SOP fail आपका 11% होगी अच्छी बात नहीं है इसका मतलब आप SOP मतलब काम करने का जो तरीका है Standard Operating Procedure वो कहीं न कहीं आप fail हो रहे हो आप ज़्यादा से ज़्यादा गलतियां कर रहे है आप यह SOP fail पे आपको control करना पड़ेगा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका कितना percentage है फिर आगे आने वाली jobs में आपको कितने अच्छी से काम करना है ताकि यह percentage कम होता जाए आप जब वहाँ पे click करेंगे तो यहाँ पे दिखाएगा कि आपका SOP percentage 11% दिखा रहा है आपके आपकी app में आपका खुद का SOP percentage दिखाए जाएगा फिर आप जब यहाँ पे नीचे देखोगे कि आपने लास्ट पचास जॉब्स में से कितनी SOP में क्या क्या फेल किया जैसे all strain remote तो किसी customer ने अन SOP में चार जॉब्स चार कस्टमर ने mark किया कि आपने दाग अच्छे से नहीं निका ले चार में लिखा कि आपने fragrance अच्छे से यूज नहीं किया दो जॉब्स में है कि आपने safety measure मतलब आपने proper जो safety equipments है पीपी के ड़वा के राच्छे से नहीं पहना फिर दो जॉब्स में दिखाएगा all area covered मतलब पूरा area covered नहीं किया कहीं न कहीं कुछ न कुछ miss कर दिया इस शीच को ध्यान रखिए हमारा जो SOP percentage है वो 5% से कम होना चाहिए फिर आप यहाँ पे click करेंगे service delivery में तो आपका दिखा रहे है service delivery 62.1% ठीक है तो आपने जितनी भी job respond की है वो यहाँ पे total दिखाए जाएगा उन में से कितनी jobs आपने delivered की है ठीक है यह आपका service delivery 50% से उपर होना चाहिए जिसे यहाँ पे 62.1% है तो अच्छा है बट 50% से कम है तो problem है तो आपको 50% के उपर ही आपका service delivery रखना है फिर आप यहाँ पे आएंगे आप देखेंगे your performance history मतलब आपका पिछले कुछ महनों का details दिखाए जाएगा इसमें mention है कि आपने इस महने में कितनी jobs की मार्च में कितनी jobs की फरवरी में कितनी jobs की दिसमबर, नौवंबर, अक्टूबर, सेप्टेमबर, लास्ट येर कितनी jobs की यह सब सारी jobs आपको पूरा performance history जो है आपको दिखाई जाएगी तो अगर आपको देखना है कि इस महने ना आपने कितनी jobs की तो अगर आपको details वहाँ पे मिल जाएगी अगर किसी customer ने आपको compliments दिया है तो आप यहाँ पे click करके देख सकते हैं अभी फलाल यहाँ पे इसमें कोई compliments नहीं है तो यहाँ पे नहीं देख रहा है अगर आपको किसी customer ने compliments दिया है तो आप वहाँ पे देख सकते हैं तो यह target जो आपका option है इसमें आपको बहुत सारी details मिल जाएगी आपको यह पता चल जाएगा कि आपकी progress कितनी है आप कितने अच्छे से काम कर रहे हो आप कहाँ पे कोई कमी कर रहे हो वो सारी details आपको इस target के options में दिखाई हैंगी सब मैं आप सभी से request करता हूँ आप प्लीज टाइम निकालके यह target में क्लिक करिए और अपनी अपनी process जो आपकी मतलब progress हो रखी है कम जादा आपका SOP कितना है आपका profile rating कतना है customer ने क्या reviews दिये आपको वगेरा यह सब आप पूरा अच्छे से check करिए ठीक है उसी साब से फिर आगे काम करिए क्योंकि हमें आगे अपनी rating बढ़ानी है अपनी rating घटानी नहीं है आप यहां से ही check कर सकते हैं कि आपकी progress कितनी हुई है उसी के coding आप अपना काम अच्छे से करिए और अपनी rating बढ़ाईए और अपना SOP fail percentage 5% से कम रखिए Thank you